2024 का पहला सूर्य ग्रहण कब है? सूतक काल कितने देर का होगा? गर्भवती महिलाएं किन चीज़ों का ख्याल रखें? सूर्य ग्रहण इंडिया में है या नहीं? और ये सूर्य ग्रहण 50 साल के बाद लग रहा है। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन इसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। सूर्य ग्रहण 2024 डेट कब है? साल का पहला सूर्य ग्रहण, जानिए तारीख, समय और ग्रहण में खाने से जुड़ी मान्यताएं। Solar eclipse date 2024, 8 अप्रैल को लगने वाले सूर्य ग्रहण को भारत से नहीं देखा जा सकेगा। एक बार फिर से मैं कह दूं, 8 अप्रैल को जो सूर्य ग्रहण लगेगा उसे भारत में नहीं देखा जाएगा, इसीलिए भारत में इसका सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। सूर्य ग्रहण 2024 8 अप्रैल को है साल का पहला सूर्य ग्रहण। सूर्य ग्रहण 2024 इस साल का पहला सूर्य ग्रहण 8 अप्रैल सोमवार के दिन लगेगा। इस ग्रहण का समय भारत के समय अनुसार रात नौ बजकर बारह मिनट से सुबह अगले दिन 9 अप्रैल दो बजकर बाईस मिनट होगा। ये पूर्ण सूर्य ग्रहण होगा, जिस चलते पूरी तरह अंधकार में नजर आएगा। सूर्य ग्रहण तब लगता है जब पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य एक ही समय पर एक दूसरे के बीच गुजरते हैं। सूर्य ग्रहण का सूतक काल 12 घंटे पहले ही लग जाता है। ऐसे में कुछ भी शुभ काम, पूजा पाठ से जुड़ी चीज़ें नहीं की जाती है। ग्रहण के दौरान खाने पीने की भी मनाही होती है। तो चलिए जानते हैं ग्रहण के दौरान क्या नहीं करना चाहिए। सूर्य ग्रहण पर खाने पीने से जुड़ी मान्यताएं। सूर्य ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को विशेष सावधानी बरतनी चाहिए। इस दौरान खाना पीना मना होता है। गर्भवती महिलाओं को सूर्य ग्रहण के दौरान कुछ भी छीलना काटना नहीं चाहिए। माना जाता है कि पानी में कुछ बूंदें तुलसी के या पत्ते डालकर इसे उबाल कर पीना चाहिए। वे लोग जो बीमार हैं या जो बुजुर्ग हैं उन्हें इस दौरान उपवास नहीं करना चाहिए। इस दौरान खाने में आप मेवे ले सकते हैं या कम या मात्रा में खाने पर भी शरीर को पूरी एनर्जी देंगे। महिलाओं को सूर्य ग्रहण के दौरान सात्विक भोजन लेने की सलाह दी जाती है। सूर्य ग्रहण का वैज्ञानिक महत्व। जब चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा करते हुए सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाता है और इस दौरान सूर्य की रोशनी पृथ्वी तक नहीं पहुंचती है, इस खगोलीय घटना को ही सूर्य ग्रहण कहते हैं। कहाँ देखा जाएगा?
इस सूर्य ग्रहण को भारत से नहीं देखा जा सकेगा, इसीलिए भारत में इसका सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। इसके अलावा इस सूर्य ग्रहण को Canada, Mexico, United State, Aruba, Bermuda, Caribbean, Netherland, Colombia, Costa Rica, Cuba, Dominica, Greenland, Ireland, Iceland, Jamaica, Norway, Panama, Nicaragua, रूस, Puerto Rico, Saint Martins, Spain, the Bahamas, United Kingdom और वेनेजुएला समेत संसार के कुछ हिस्सों से ही देखा जा सकता है। सूर्य ग्रहण 50 साल बाद 8 अप्रैल 2024 को लगने जा रहा है। बेहद ही दुर्लभ सूर्य ग्रहण सात बज के पाँच मिनट तक छा जाएगा, पूरा अंधेरा। सूर्य ग्रहण solar eclipse 2024 अप्रैल 8 अप्रैल 2024 को साल का पहला सूर्य ग्रहण लगेगा। सूर्य ग्रहण का धार्मिक व वैज्ञानिक महत्व है। सूर्य ग्रहण को ज्योतिष शास्त्रों में एक अशुभ घटना माना गया है। सूर्य ग्रहण की टाइमिंग भारतीय समय अनुसार रात में नौ बजकर बारह मिनट पर सूर्य ग्रहण शुरू होगा और मध्य रात्रि में एक बजकर पच्चीस मिनट पर समाप्त होगा। दुर्लभ होगा सूर्य ग्रहण 8 अप्रैल 2024 सोमवार को साल का पहला सूर्य ग्रहण लगेगा। ये ग्रहण बेहद ही दुर्लभ होगा। ग्रहण के कारण सात बजकर पाँच मिनट तक सूर्य दिखाई ही नहीं देगा। इससे पहले 1973 में सूर्य इतनी देर तक नहीं दिखाई दिया था और ये ग्रहण अफ्रीका महाद्वीप पर दिखाई दिया था। विज्ञान के अनुसार हर कई सालों के बाद सूर्य ऐसा ग्रहण देखने को मिलता है। इस स्थिति में इस स्थिति में पृथ्वी का एक भाग में पूरी तरह से अंधेरा हो जाता है। इस समय चंद्रमा पृथ्वी के सबसे निकट आ जाता है। इस सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक सीधी रेखा में आ जाते हैं। कैसा लगा आप सभी को हमारे ये सूर्य ग्रहण वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.